हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। मानिए या ना मानिए, लेकिन हिंदुस्तान में babar azam के चाहने वालों की कोई कमी नहीं है। इसके पीछे की वजह मैं आपको बताता हूं, क्योंकि अगर मैच नहीं चल रहा होता ना इंडिया का, अगर पाकिस्तान का मैच चल रहा होता है तो कहीं ना कहीं ये दिमाग में हिंदुस्तानियों का जरूर होता है कि एक बार जो है babar azam का स्कोर देख ले, अपने अब्बू के स्कोर देख ले, और जैसे ही वो देखते हैं कि babar azam फ्लॉप कर गए तो तुरंत सोशल मीडिया पे आ जाएंगे एकदम ठीक वैसे ही हगने जैसे विराट कोहली नॉकआउट राउंड में हग देते हैं हर आईसीसी टूर्नामेंट में, बिल्कुल वैसे ही। ठीक है, अब जो है जिस दिन शतक babar azam ने बना दिया तो उस दिन जो है अपना जो ऐप उन्होंने इंस्टॉल कर रखा होता है वो अनइंस्टॉल मार देता है। एकदम वैसे ही रो रो कर अपनी आंखें लाल कर लेते हैं जैसे मेरा इस समय आई इन्फेक्शन की वजह से हो रखा है। खैर, आज babar azam बल्लेबाजी करने के लिए उतरे मैदान पर। सबको पता था कि babar azam जो है आज कुछ ना कुछ कमाल करेंगे, लेकिन नहीं कमाल कर पाए और Prabath Jayasuriya की गेंद पर एक बार फिर से वो एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। उनतालीस रन बना के babar azam जैसे ही पवेलियन लौटे, उसके बाद हिंदुस्तान में जो एकदम से दिवाली मनने लगी, पटाखे एकदम फुलझड़ियां जो है जलाने लग गए सबके सब, एकदम जश्न का माहौल। मतलब कि babar azam जो है कोहली सन्स और कई हिंदुस्तानियों को खुश होने का मौका देते हैं, क्योंकि वैसे भी यहां पे टमाटर इतना ज्यादा महंगा हो रखा है, महंगाई इतनी है कि सबकी जो है वाट लगी हुई है। अब ऐसे गम के माहौल में अगर babar azam जल्दी आउट होकर ए, हमारे जैसे हिंदुस्तानियों को जो मतलब हमारे नहीं, मतलब मैं मुझे इस, इनमें मत गिनाइए, उनमें वो जो फेल होने पर खुशियां मनाते हैं उनके बारे में मैं बात कर रहा हूं कि उनको एक जो है सौगात दे दिया, हंसने झूमने खुशियां मनाने का उन्होंने मौका दिया। बहरहाल हम बात करें babar azam का, और कुछ कुछ पाकिस्तान के भी फैंस हैं जो हमेशा चाहते हैं कि अपने आइडल, अपने स्टार खिलाड़ी से शतक लगा दे। देखो भाई, ऐसा है, अगर इतना भी मैच्योर नहीं हुए तो फिर लानत है तुम्हारे क्रिकेट देखने पे। मोहब्बत एक साइड है लेकिन लॉजिक एक साइड है। कोई भी बंदा आज तक क्रिकेट इतिहास में ऐसा नहीं हुआ है कि जाए और हर मैच में ही रन्स बनाए, कोई भी नहीं हुआ है। दो मैच, तीन मैच, चार मैच फ्लॉप हो सकता है। चार मैच फ्लॉप होने का मतलब है कि आठ दस इनिंग्स में ऐसा नॉर्मल, नॉर्मल मैं बता रहा हूं, फ्लॉप हो सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बड़े से बड़े बल्लेबाज हुए, चाहे सचिन हुए, विराट कोहली हुए, सौरभ गांगुली हुए, डॉन ब्रैडमैन हुए, स्टीवन स्मिथ हुए, बहुत कोई ऐसे। तो बाबर आजम भी कोई मतलब ये नहीं है, महापुरुष नहीं है, एकदम भगवान नहीं है कि मतलब आए हर मैच में जो है शतक ही बना दे। लास्ट ईयर सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, हैं फोर्टीन हंड्रेड को एबव इन्होंने रन बनाए थे, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, है ना, सबसे ज़्यादा रन्स बनाए थे। अब इस साल दो अभी तक टेस्ट मैच खेले हैं, तीन पारियां खेली है, उसमें बंदे ने रन्स नहीं बनाए, तो क्या हो गया? मतलब पहाड़ कोई थोड़ी टूट गया है, जैसे कि मतलब लग रहा है कि अब दुनिया खत्म ही हो जाएगी, बाबर आजम ने रन्स नहीं बनाए। भाई इस साल वनडे में उन्होंने शतक लगाया हुआ, टी ट्वेंटी में शतक लगाया, अभी वहां पे श्रीलंका में गए हैं, नहीं चला, लेकिन उनकी कप्तानी तो बढ़िया रही है ना, उनकी टीम तो जीत रही है ना। अगर टीम जीत रही है तो फिर टेंशन क्या है भाई, बाबर रन्स बनाए या ना बनाए। क्योंकि अगर बाबर रन्स बनाता था उसके बाद टीम अगर हार जाती थी या हार जाती है तो फिर उस पर भी उनको क्रिटिसिज्म झेलना पड़ता था। अब बंदे के बल्ले से रन्स नहीं आए, लेकिन कप्तानी तो कमाल की हो रही है। अब अभी जो है दो सौ इकतीस रन का आप लोगों ने लीड लिया हुआ है, तीन सौ संतानवे टी ब्रेक हुआ है, अभी अब्दुल्ला शफीक दोहरे सेंचुरी के आ, बस दस रन दूर है। तो कहीं ना कहीं एक तरफ फायदा तो हो रहा है ना। बाबर के शतक ना लगाने पे हाँ दुख होता है अगर आप कट्टर फैन है, लेकिन मेरा वही मानना है कि कट्टर अच्छी बात है, लेकिन झट्टर मत बनिए ना, मतलब है ना, थोड़ा सा लॉजिक रखिए कि बंदा हर मैच में नहीं बना सकता है। अब ऐसा तो नहीं है कि बाबर आजम ने एक साल से रन ही नहीं बनाया है, बनाता तो है ना भाई, रन्स तो बनाता है, अब हर मैच में थोड़ी कोई बना पाता है। इतना लॉजिक रखिए यार, मतलब आप भी फिर कोहली सन्स की तरह होते जाएंगे, बिन लॉजिक की बात करेंगे। धन्यवाद।